जहां तक बात करें परंबिर सिंग को लेकर आईपीएस ओफिसर है और अब ये बात सामने आ रही है कि वो कंट्री छोड़ कर जा सुके है इस पर लेकर सबसे बड़ा सवाल ये आ रहा है कि कब गए कि क्या इसके बारे में किसको कोई जानकारी नहीं थी क्योंकि जहां तक एक आईपी ओफिसर अगर कहीं पर भी चुट्टी पर जाते हैं तो उनका जो आड़रेस है या फिर उनका जो भी लोकेशन है वो सरकार को बता कर जाते हैं पहले बात तो केंडरी तपास इंद्रणा के तरब से ही ये बात लिख की गई है कि परभमविर सिंग इंदुस्तान में नहीं है सवाल उठा है कि उसका अखरी लोकेशन जो मिला है वो अमदाबाद में मिला है अम्दाबाद एरपोर्ट पे मिला है वो ही उनके तपा संत्रना के तरब से बाते बाहरा आ रही फिर सवाल यह उड़ था है कि जब वाज़े प्रकरण महराश में हुआ तब राज्य की सरकार गिराने के लिए जो कोशी से किंदर सरकार के माद्यम से हर बार चल रही है उसका एक साजिश उस समय में थी अब और उसी के लिए इस IPS अधिकारी को कपजे में लेके उनको प्रमोशन की लालज देके उनको अच्छी पोस्टिंग देनी के लालज में केंदर सरकार हमेशा इंका दूर्पयोग करते आ है और उसका प्रिणाम उसकी उनकी साजिश के साजिश के अन्तरगत परवसajes सिंग लटक गए है ऐसा हम लोगों को लगता है और इसलिए परववई सिंग मुर न खुले और इसलिए के इंशारे किया आधार पर वो देश छोड़के चले गए है ऐसा हमें अंदाज है इसकी केंद्री तपा सिंद्रना के मादेम से जो भी जाचे चल रही है उन्हीं के तरफ से जो निउस आ रही है उसमें ये बात तत्य है केंद्रे सरकार अपनी गलती को चुपाने के लिए परमपरिसी को के बाहर बेजा हैं अब महराश्ट्र सरकार के और से फिर भी किस तरीके के कदम लिये जाएंगे क्या अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि एक IPS सर्विंग IPS ऑफिसर जो उनको ड्यूटी जोइन करने थी एक रिस्पॉंसिबिलिटी दी गई थी तो किस तरीके का आक्शन उनक के केंद्र सरकार में बेजना पड़ता है और फिर उसको बहार जाने की परमिशन मिलती है जो माहित जो मालूमात अभी मिल रही है उसके आधार पगर परमविर सिंग एडिटिफाय होगे कि वो देश चोड़ के चले गए है तो तुरंत राज्य सरकार कारवाई करने के जो प्रक्रिया होती है जो प्रोसिजर होती क्या उसकी शुरुवात हो गए है जब वाज़े प्रकर माहराश में हुआ है जब विदान सभा में पहली बार ये प्रशना आया तो राज्य सरकार ने इसमें इंकौरी शुरू किय थी और तुरंत CBI ने ये इंक्वारी अपने कबजे में ली थी आपको याद होगा और उसी के आधार पर पूरी इंक्वारी केंदरी तपास केंदराना के पास केंदरी सरकार ने ली ये एक बड़ी साजिश थी और वो साजिश के अंतरकर जब वो परम्विर सिंग अब कहां है कहा गया है क्योंकि जहां उनका पोस्टिंग था वहाँ पर उनने कहा था कि मेरी तबेट ठीक नहीं करके मैं जोइन नहीं हो सकता इस तरह का राज़ी सरकार को उनने अपनी बात बताई थी अब वो तो सेवा नियाम जो होते हैं उसके अंतरका तो वो किसी करमचार रहे की तब ठीक नहीं है तो वो उस तरह का रिक्वेस्ट अप्लिकेशन दे सकते हैं और उसलिए आदार पे थे लेकिन ये सब इंकवारी तो E.D. के माधें से चल रही थी जब E.D. के माधें से चल रही तो परहमेल सिंग कहां है उसकी इंकवारी क्या कर रहे ये सब बाते तो सामने आना चीए और इसलिए केंद्र सरकार का पूरा हात है कि इस तरह के अधिकारी को उनको साजिश में लटकाना उसका गैर फायदा लेना राज्जे सरकार जो केंदर सरकार की विरोध के राज्जे सरकार है उनको बद्दाम करना ये जो बार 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 बीजेपी की सरकार जो 7-8 साल से केंदर में बैठकर कर रही है उसी का परिणामे की IPS और IPS अधिकारी आज दाशत में है उसके वारे मुझे कुई जान करते हैं वो तो मजब अमरिका की अधिक्षिय वारे में बोल सकते है उसके वारे मुझे कोई जान करने के लिए कि वह केंद्र सरकार कहाते हैं उन्हें बेश से बाहर बगानी नाना पटोले कुछ भी बोलते रहते हैं उनकी हर बात का थोड़ी जवाब दिया जाता है, वो तो कुछ भी कह सकते हैं, नाना पटोले ऐसे आदमें, कि वो तो मतलब अमरीका के अध्यक्षिय वारे में भी बोल सकते हैं.